Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. So friends, आज के इस वीडियो का देखिए हमारा टॉपिक है लास्ट सिक्स मंथ्स current affairs. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्रेंड्स पिछले छः महीने के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। और देखिए पिछले छः महीने के जो Current Affairs हैं वो आपके हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, सारे ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। सो अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रही हैं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। First question is, which state government launched my school my pride campaign? So बात करते हैं कि कौन सी राज्य सरकार ने माई स्कूल माई प्राइड जो अभियान है इसे शुरू किया है। राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश। तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है my school my pride campaign को। अब इस कैंपेन के बारे में बात करें तो इसका मेन उद्देश्य क्या है और यानी मेन ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, कि जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उसकी क्वालिटी यानी एजुकेशन की जो क्वालिटी है उसको रिवोल्यूशनाइज करना यानी उसमें सुधार लेके आना, ये इस कैंपेन का जो है मेन उद्देश्य है। This initiative will encourage the active participation of individual and organizations to adopt schools and contribute to various aspect of students development. यानी इसको ये जो पहल है, देखिए जो इनिशिएटिव शुरू किया है, ये एक तरीके से इंडिविजुअल्स या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी एक्टिव पार्टिसिपेशन को और भी ज़्यादा एनकरेज करेगा कि भाई क्या करे वो स्कूल्स को देखिए जो है वो अडॉप्ट करे और स्टूडेंट्स के डेवलपमेंट में जो है अपना अलग-अलग तरीके से कंट्रीब्यूट देना, कंट्रीब्यूट दे सके। तो यहाँ पे जो है इस इनिशिएटिव के तहत सभी इंडिविजुअल्स को या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन से उनको एनकरेज किया जाएगा। तो मेन उद्देश्य याद रखिएगा कि गवर्नमेंट स्कूल की जो एजुकेशन की क्वालिटी है उसको इम्प्रूव करना इसका मेन उद्देश्य है। अब देखिए हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने इसको शुरू किया था। तो हिमाचल प्रदेश के बारे में बात करती हैं। कैपिटल है यहाँ की शिमला और धर्मशाला। गवर्नर है यहाँ के शिव प्रताप शुक्ला। चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। राज्यसभा की सीट्स है थ्री, लोकसभा की हैं फोर और असेंबली सीट्स है यहाँ पे सिक्सटी एट। हिमाचल प्रदेश के नेशनल पार्क्स की बात करते हैं तो देखिए कौन कौन सी हैं। Great Himalayan national park, Pin valley national park, Inder Kila, Kheer Ganga और Simbal Bara national park. Next question, Tata Trust has launched India's first state of the art small animal hospital in which city? So Tata Trust ने भारत का जो पहला अत्याधुनिक लघु पशु अस्पताल है ये किस शहर में लॉन्च किया है?
तो इस स्मॉल एनिमल हॉस्पिटल को इन्होंने लॉन्च किया है मुंबई शहर में। ये जो हॉस्पिटल को देखिए इन्होंने शुरू किया है, मेन पर्पस क्या है इसे शुरू करने का? सो मेन पर्पस है कि जो पेट्स हैं, पालतू जानवर हैं, उनकी लाइफ को सेव करना and the strengthen the bond between pet parents and veterinaries. तो जो भी पेट पेरेंट हैं उनके और जो पशु चिकित्सक यानी जो वेटनरियंस हैं उनके बीच का जो बॉन्ड है उसको मजबूत करने के लिए इस हॉस्पिटल को, इस फैसिलिटी को शुरू किया है किसने? टाटा ट्रस्ट ने। Next question, which of the following has declared 2024 as the year of human resource development and discipline? So किसने जो है 2024 को मानव संसाधन विकास और अनुशासन का वर्ष घोषित किया है? तो ये डिक्लेयर किसने किया है? The answer is IRDA. तो इरडा ने जो 2024 का ईयर है ना उसे डिक्लेयर किया है as a year of human resource development and discipline. IRDA की बात करती है तो पूरा नाम है इसका Indian renewable energy development agency limited. IRDA की स्थापना कब हुई थी? 1987 में ये स्टेबलाइज्ड हुआ था। चेयरमैन इसके कौन है? प्रदीप कुमार दास और सीएफओ कौन है? विजय कुमार मोहंती। मोटो क्या है इसका? Energy forever. Next question है friends, an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. ये बुक है, देखिए बुक का नाम ही है एन अनकॉमन लव। ये इस बुक के ऑथर कौन है? तो ये बुक किसने लिखी है? राइट आंसर है फ्रेंड्स चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी। ये ऑथर है इस बुक की जिसका नाम है एन अनकॉमन लव। देखिए ये जो बुक है ना ये किस बारे में बताती है? About the sacrifices they made to forge a powerful and lasting marriage. यानी एक पावरफुल और लास्टिंग स्थायी विवाह बनाने के लिए जो उनके सेक्रीफाइस रहे उनके बारे में जो है इस बुक में बताया गया है। नारायण मूर्ति की बात करते हैं, आप सभी जानते होंगे कि इन्होंने इन्फोसिस की स्थापना करी थी 1981 में और इन्हें कहा जाता है father of the Indian IT sector के नाम से जो है इनको जाना जाता है। फ्रेंड्स इसी के साथ देखिए कुछ और इम्पॉर्टेंट बुक्स को हम यहाँ पे रिवाइज कर लेते हैं। सो बात करें कुछ और बुक्स के बारे में जैसे कि the life vision and songs of Kabir, इसके ऑथर कौन है? Vipul Rikhi. Through the broken glass and autobiography, author हैं इसके T N Seshan. Colours of devotion book के ऑथर हैं Anita Bharat Shah. Maya Modi Azad Dalit politics in the time of Hindutva, author का नाम क्या है? Sudha Pai and Sajjan Kumar. The Yoga Sutra for children, ये बुक किसने लिखी है? रूपा पाई ने। देन नेक्स्ट है देखिए master residential real estate, author का नाम क्या है? अश्विंदर सिंह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dalit Singh Chaudhary has been appointed as a director general of which of the following forces. तो दल सिंह सिंह चौधरी की बात करती हैं, इन्हें अभी ये अभी कौन सी सेना के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये अपॉइंट हुए हैं एसएसबी यानी सशस्त्र सीमा बल के बने हैं ये डायरेक्टर जनरल। सशस्त्र सीमा बल की बात करें तो कब हुई थी इसकी स्थापना? 20 दिसंबर 1963 को, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में और इसका मोटो है service security and brotherhood. Next question, what is the rank of India in the US Green Building Council's annual list of top 10 countries and regions in the world for LEED certification in 2023? LEED का देखिए पूरा नाम क्या है? Leadership in energy and environmental design. So अभी लीड सर्टिफिकेशन के लिए दुनिया के जो टॉप 10 कंट्रीज़ हैं उसकी जो लिस्ट आई है देखिए उसमें अगर बात करें इंडिया को कौन सी रैंक मिली है तो इंडिया जो है फ्रेंड्स इसमें है थर्ड प्लेस पे। टॉप टेन टॉप फर्स्ट की बात करें सो नंबर वन पे कौन सी कंट्री है? चाइना, सेकंड पे कनाडा है और इंडिया जो है फ्रेंड्स इसमें कौन सी पोजीशन पे है? थर्ड पोजीशन पे। यूएस को जो है इस लिस्ट में इंक्लूड नहीं किया गया, तो थोड़ा सा याद रखिएगा क्वेश्चन में कई बार ऐसा हो सकता है कि यूएस की आप लोगों से रैंकिंग पूछ लें, तो याद रखेंगे यूएस को इस लिस्ट में इंक्लूड नहीं किया गया है। Next question, India was declared joint winners of SAFF Women's Under 19 Championship 2024 with which country? So Bharat को किस देश के साथ SAFF महिला अंडर 19 चैंपियनशिप 2024 का संयुक्त विजेता घोषित किया गया है? तो किस कंट्री के साथ किया गया है? The answer is Bangladesh. So India और बांग्लादेश दोनों ही विनर रही है SAFF Women's Under 19 Championship 2024 की। नेक्स्ट है the Uttar Pradesh government will set up the country's first conservation centre for Ganga Tiri cows in which city? So UP सरकार के शहर में गंगा तीरी गाय जो है उनके लिए देश का पहला संरक्षण केंद्र स्थापित करेगी। तो ये सेंटर कहाँ बनाया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये बनाया जाएगा वाराणसी सिटी में। सो जो काउ की जो ब्रीड है गंगा तीरी, ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है? Along the Ganga banks. So government देखिए इसमें सेंट्रल जो गवर्नमेंट है उसकी हेल्प से वाराणसी में जो है ये जेनेटिक इम्प्रूवमेंट और propagation of the breed in Varanasi, यानी फ्रेंड्स तो स्टेट गवर्नमेंट जो है इस सेंटर को स्टेबलाइज करेगी, जो भी देखिए ब्रीड है ये उसकी इम्प्रूवमेंट, उसकी प्रोपगेशन के लिए, और इसमें वो हेल्प लेगी सेंट्रल गवर्नमेंट की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Sebastian Pinera who recently died in a helicopter crash was the former president of which country? So ये कौन थे? सेबेस्टियन पिनरा थे जिनकी हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई। ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो फ्रेंड्स ये थे चिली कंट्री के जो है फॉर्मर ये रहे थे, यहाँ के प्रेसिडेंट रहे थे।
सो सेबेस्टियन पिनेरा जिनकी एज क्या थी, 74 थी, जिनका निधन हो गया। ये चिली देश के रहे थे, दो बार प्रेसिडेंट 2010 से लेकर 2014 तक और दोबारा बने थे 2018 से 2022 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Indian Air Force conducted exercise Vayu Shakti 24 at which place? तो इंडियन एयरफोर्स ने किस स्थान पर जो है वायु शक्ति 24 जो अभ्यास इसका आयोजित किया है? तो ये अभ्यास इन्होंने आयोजित किया है कहाँ पे? जैसलमेर राजस्थान में जो है इसका आयोजन किया गया है। तो एक्सरसाइज कहाँ पे होगी, वेन्यू ज़रूर याद रखेंगे, Pokhran air to ground range जो कि है जैसलमेर राजस्थान में। ये जो एक्सरसाइज है, the exercise showcase joint operations with the Indian Army. तो इस अभ्यास में भारतीय सेना के साथ में जॉइंट ऑपरेशंस का प्रदर्शन किया गया। Next question, 59 year old cosmonaut जिनका नाम क्या है, Oleg Kononenko, has broken the world record for the most cumulative time spent in space. He is from which country? So 59 वर्षीय अंतरिक्ष यात्री ओलेग कोनोनेंको, इन्होंने अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय तक बिताने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया। किस देश से हैं ये? तो ये कौन सी कंट्री से हैं? The answer is Russia. इससे पहले देखिए जो वर्ल्ड रिकॉर्ड था ना, वो रशिया की ही गैनेडी पडाल्का इनके नाम पे था। इन्होंने स्पेस में कितना टाइम स्पेंड किया था? 878 days 11 hours 29 minutes and 48 seconds, और ये रिकॉर्ड इनका रहा था 2015 में, और यही रिकॉर्ड ब्रेक किया है रशिया के ही ओलेग कोनोनेंको ने। इनका जो टाइम स्पेंड कितना रहा इनका स्पेस में? 878 डेज एंड 12 आवर्स। तो सबसे ज़्यादा समय तक स्पेस में रहने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है इन्होंने। Next question, Tamil superstar Vijay has recently launched his political party. What is the name of party? तो तमिल सुपरस्टार जो विजय है, इन्होंने अभी अपनी राजनीतिक पार्टी लॉन्च की है। इनकी पार्टी का नाम क्या है? तो इनकी पार्टी का नाम है तमिलागा वेट्री काजगम। तो ये है इनकी पार्टी का नाम। सो 2026 के जो असेंबली इलेक्शंस हैं देखिए, उस असेंबली इलेक्शंस में जो है ये भाग लेंगे। तो इनकी पार्टी का नाम याद रखेंगे Tamilaga Vettri Kazhagam. Next question, DRDO successfully conducted flight trials of high speed expendable aerial target dash. So अभी डीआरडीओ ने high speed expendable aerial target जिसका नाम बताना है, उसका भी सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण किया है। तो नाम क्या है इसका? अभ्यास है इसका नाम। तो अभ्यास का जो है अभी सक्सेसफुल देखिए फ्लाइट ट्रायल्स किया है किसने? डीआरडीओ ने। तो देखिए फ्रेंड, डीआरडीओ ने जो ये फ्लाइट ट्रायल किया है कहाँ पे किया है? Integrated test range Chandipur in Orissa. तो ये भी पूछ सकते हैं कि अभ्यास जो है इसका परीक्षण डीआरडीओ ने कहाँ पे किया है? चांदीपुर उड़ीसा में।
Next question, which states police have adopted self balancing e scooters for smart patrols? तो किस राज्य की पुलिस ने स्मार्ट पेट्रोल्स के लिए सेल्फ बैलेंसिंग ई स्कूटर्स को अपनाया है? तो राइट आंसर है उत्तराखंड स्टेट की पुलिस ने जो है इसे अडॉप्ट किया है। तो उत्तराखंड के जो देखिए डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हैं अभिनव कुमार, उन्होंने जो है इन ई स्कूटर्स को फ्लैग्ड ऑफ किया। इससे क्या होगा देखिए, for the safety of tourist, जो भी यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं उनकी सेफ्टी के लिए, लोकल सिटीजन्स की सेफ्टी के लिए पुलिस जो है पूरा पेट्रोलिंग करेगी इन सेल्फ बैलेंसिंग स्कूटर्स से। Next question, smart 2.0 programme has been recently launched for dash teaching professionals. So जो स्मार्ट 2.0 कार्यक्रम है इसे भी हाल ही में कौन से फील्ड में देखिए जो प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए लॉन्च किया गया है? तो इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है आयुर्वेदा टीचिंग प्रोफेशनल्स के लिए। स्मार्ट जो है इसका पूरा नाम क्या है? Scope for mainstreaming Ayurveda research among teaching professionals, ये इसका पूरा नाम है। स्मार्ट 2.0 प्रोग्राम का मेन पर्पस है to promote clinical studies in priority areas of Ayurveda. So Ayurveda के जो प्राथमिकता वाले क्षेत्र हैं उनमें देखिए, अ, क्लिनिकल स्टडी जो है उसको बढ़ावा देना जो है इस प्रोग्राम का है मेन उद्देश्य है। Next question, which bank has launched the money to India application? So किस बैंक ने मनी टू इंडिया एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? The right answer is ICICI bank ने जो है इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया। अब देखिए इस एप्लीकेशन के ज़रिए क्या हो सकता है, तो ये अलाउ करेगा कस्टमर्स को to any Canadian bank to send money to any bank in India without an account with ICICI bank Canada. तो अगर आपका देखिए आईसीआईसीआई बैंक कनाडा में अकाउंट नहीं है तब भी आप बिना जो है इस अकाउंट के भारत में किसी भी बैंक में जो है आप मनी को भेज सकते हैं, मनी को सेंड कर सकते हैं। उसके लिए आपका आईसीआईसीआई बैंक कनाडा में अकाउंट होना ज़रूरी नहीं है। आप मनी टू इंडिया एप्लीकेशन को यूज़ करके जो अमाउंट है उसको सेंड कर सकती हैं। तो कस्टमर्स जो है ना वो मनी को डायरेक्टली एप्लीकेशंस के थ्रू वाया वीज़ा और मास्टर कार्ड, तो इसके थ्रू जो पैसे हैं वो भेज सकती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, justice Ritu Bahri took oath of office as the first female chief justice of which of the following high court? So बात करते हैं न्यायमूर्ति रितु बहारी की। ये अभी किस उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने शपथ ली है? तो ये अभी अपॉइंट हुई है उत्तराखंड हाई कोर्ट की फर्स्ट देखिए फीमेल चीफ जस्टिस यहाँ पे अपॉइंट हुई हैं। और इन्हें शपथ किसने दिलाई है? तो यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी जी, इन्होंने जो है शपथ दिलाई। और यहाँ के गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। अच्छा, उत्तराखंड जो हाई कोर्ट है इसकी स्टेब्लिशमेंट कब हुई थी? नाइन्थ ऑफ नवंबर 2000 को। और यहाँ के जो पहले चीफ जस्टिस बने थे उत्तराखंड हाई कोर्ट के, कौन बने थे? अशोक देसाई। ये फर्स्ट जो है यहाँ के मुख्य न्यायाधीश रहे थे 2000 से लेके 2003 तक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nadia Calvino has been appointed as a president of the European Investment Bank. She is from which country? So direct question भी बन सकता है कि यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की प्रेसिडेंट कौन बनी है? नादिया कैल्विनो। किस देश से हैं ये? तो ये हैं स्पेन कंट्री से। और नादिया कैल्विनो जो है यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक की बनी है eighth president and she is the first women जो कि इस इंस्टीट्यूशन को लीड करेंगी। Next question, the central government has launched a portal Sarathi. What is the full form of Sarathi? तो देखिए जो सारथी पोर्टल है इसे लॉन्च किया है केंद्र सरकार ने और सारथी का पूरा नाम है sandbox for agriculture and rural security technology and insurance. तो ये पूरा इसका नाम याद रखेंगे, ये पूरी फुल फॉर्म किसकी है? सारथी की। सारथी का मेन पर्पस क्या है? To help insurance company reach out to farmers and rural populations with tailored product as well as the government subsidized insurance product including Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana. तो एक तरह से जितनी भी इंश्योरेंस कंपनी है, जो भी इंश्योरेंस कंपनी है देखिए, वो फार्मर्स तक या जो ग्रामीण पॉपुलेशन है वहाँ तक वो रीच आउट कर सके, उन तक वो पहुँच सके, तो उसमें मदद करना ही इस पोर्टल का जो है मेन उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the outstanding business women of the year 2023 award? तो outstanding business women of the year का पुरस्कार किसने जीता है? तो इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है डॉक्टर बीना मोदी को। डॉक्टर मीना मोदी जो है इनको ये ऑनर दिया गया है Indo American chambers of commerce की एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसी कॉन्फ्रेंस में उनको ये ऑनर दिया गया है और ये ऑनर डॉक्टर बीना मोदी को दिया है उनके इंडस्ट्री में जो उनका रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन है, जो उनका उल्लेखनीय योगदान रहा है, उसी को मान्यता देता है ये honour. Next question, India's largest theatre festival Bharat Rang Mahotsav started in which state? तो भारत का ये सबसे बड़ा थिएटर उत्सव है भारत रंग महोत्सव और ये कौन से राज्य में शुरू हुआ है? तो फ्रेंड्स ये शुरू हुआ है गुजरात स्टेट में। सो, ये 21 डेज़ का कल्चरल इवेंट है जिसमें 150 प्लेज यानी 150 से भी ज़्यादा नाटक जो हैं उनको शोकेस किया गया। यहाँ पे वर्कशॉप लगी थी और डिस्कशंस को भी यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ये इंडिया का सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल है भारत रंग महोत्सव और ये शुरू हुआ है गुजरात स्टेट में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Gunotsav 2024 has been launched by which state government? तो गुणोत्सव जो है ये किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? The right answer is Assam state. तो असम स्टेट के द्वारा जो है इसे शुरू किया गया। गुणोत्सव जो है ये असम गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है और ये कवर करता है ऑल गवर्नमेंट प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल्स को इन द स्टेट. तो एक तरीके से ये आइडेंटिफाई करता है learning gaps in each child. हर एक बच्चे के बीच में जो लर्निंग गैप्स आ गए हैं उनको ये आइडेंटिफाई करेगा और इंश्योर करेगा quality education with grade specific outcomes. Assam state की बात करें तो असम की फॉर्मेशन हुई थी ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1950 को। कैपिटल है यहाँ के दिसपुर। सीएम है हिमंता विश्व शर्मा, गवर्नर है गुलाब चंद कटारिया। लोकसभा की सीटें हैं 14, राज्यसभा की सीटें हैं 7 और असेंबली सीट्स है यहाँ पे 126। Next question, India and which country sign the MOU on cooperation in the field of sharing successful digital solutions? तो भारत और किस देश ने सफल डिजिटल समाधान साझा करने के क्षेत्र में अभी एक सहयोग पर समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये एमओयू साइन हुआ है इंडिया और क्यूबा देश के बीच। ये एमओयू साइन किस किस के बीच हुआ है? तो देखिए मेती के जो सेक्रेटरी हैं तो इंडिया की तरफ से इसमें थे मेती के सेक्रेटरी श्री एस कृष्णन, और अगर क्यूबा की साइड से बात करें तो यहाँ के first deputy minister of communication जिनका नाम है H E mister Wilfredo Gonzalez Vidal, तो इन्होंने जो है इस एमओयू को साइन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country has won the first FIH men's hockey five S world cup 2024? किस देश ने पहला एफआईएच पुरुष विश्व हॉकी जो फाइव एस विश्व कप देखिए हुआ ये जीता है? तो इसका टाइटल किसने जीता है? नीदरलैंड की टीम ने। यहाँ पे फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करते हैं इस वर्ल्ड कप की। तो देखिए इसको होस्ट किसने किया था? ओमान कंट्री ने। 16 टीम्स ने जो है इस वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट किया था। इसमें विनिंग टीम कौन सी रही? नीदरलैंड। और रनर अप टीम कौन सी रही? मलेशिया। थर्ड प्लेस पे रही ओमान। टॉप स्कोरर सबसे ज़्यादा स्कोर करे पाकिस्तान के वाहिद राणा ने, 23 गोल्स किए हैं इन्होंने। इसके अलावा देखिए बेस्ट प्लेयर का अवार्ड मिला मलेशिया के अखीमुल्ला अनूर को। बेस्ट यंग प्लेयर का अवार्ड मिला पाकिस्तान के हनन शाहिद को और बेस्ट गोलकीपर का अवार्ड मिला नीदरलैंड के जॉय वैन वॉल्स्टिजन को। Next question, West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee has inaugurated which edition of the International Kolkata Book Fair? पश्चिम बंगाल की जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले के कौन से एडिशन का उद्घाटन किया है? तो इसकी अभी फोर्टी सेवेंथ एडिशन को इनॉग्रेट किया ममता बनर्जी ने। इस फेयर में यानी जो ये मेला था देखिए इंटरनेशनल कोलकाता बुक फेयर, इसकी थीम कंट्री कौन सी थी इस बार? United Kingdom.
फ्रेंड्स, हमारी जो eBooks हैं, जैसे जनवरी टू दिसंबर अगर Current Affairs की आप eBook बाय करना चाहते हैं या फिर आप जनवरी 2024 की मंथली eBook बाय करना चाहती हैं, और इसके अलावा अदर Subject से रिलेटेड eBooks भी आपको मिल जाएंगे हमारी वेबसाइट पे। वेबसाइट का लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये सभी जो eBooks हैं फ्रेंड्स, ये आपके सभी exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सभी exam से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the 23rd World Sustainable Development Summit held in which city? तेईसवां जो विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन है ये किस शहर में आयोजित किया गया है? तो ये सम्मेलन फ्रेंड्स आयोजित किया गया नई दिल्ली में। इस समिट को देखिए ऑर्गेनाइज किया था the Energy and Resources Institute ने। इस समिट की थीम क्या रही? Leadership for sustainable development and climate justice. तो ये इसकी रही थी थीम। नेक्स्ट है tableau which of the following ministries has won first prize at the Republic Day parade 2024। तो फ्रेंड्स, रिपब्लिक डे की जो परेड रही 2024 की, उसमें किस मंत्रालय की झांकी ने फर्स्ट प्राइज जीता है? तो इसमें मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की जो झांकी है उन्होंने जीता इसमें फर्स्ट प्राइज। और इनकी जो टैबलियो की थीम थी वो क्या रही थी? तो थीम याद रखनी है इंडिया मदर ऑफ डेमोक्रेसी। तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का जो टैबलियो है इसने जीता इसमें first prize. Next question, the Election Commission of India has collaborated with filmmaker Rajkumar Hirani for a short film to spread awareness about voting. What is the title of this short film? तो अभी देखिए भारतीय चुनाव आयोग ने मतदान के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए एक लघु फिल्म यानी एक शॉर्ट फिल्म के लिए फिल्म मेकर राजकुमार हिरानी के साथ में जो है कोलैबोरेट किया। इस शॉर्ट फिल्म का टाइटल क्या है? तो इसका टाइटल रखा माई वोट माई ड्यूटी। इसमें देखिए क्या है, वीडियो मैसेजेस हैं। सो बहुत सारे जो है जो इसमें क्रिकेट आइकन जैसे सचिन तेंदुलकर, इनके अलावा कुछ एक्टर्स जैसे कि Rajkummar Rao, Amitabh Bachchan, R Madhavan, Raveena Tandon, etcetera etcetera. तो काफ़ी सारे एक्टर्स के इसमें शॉर्ट मैसेजेस हैं, वीडियो मैसेजेस हैं, उन्हीं को ही कंपाइल करके इस शॉर्ट फिल्म को बनाया गया है जिसका टाइटल है my vote my duty. Next question है, which state has organised the fourth edition of the annual orange festival 2024? तो जो ऑरेंज फेस्टिवल 2024 है इसके चौथे एडिशन का आयोजन कौन से स्टेट ने किया है? तो इसे ऑर्गेनाइज किया नागालैंड स्टेट ने। 2024 की इस फेस्टिवल की थीम रही ऑर्गेनिक ऑरेंज। और इस दो दिन के फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया है किसने? तो जो यहाँ की वुमेन रिसोर्स एंड हॉर्टिकल्चर की मिनिस्टर है सल होतनुआनु क्रूज, इन्होंने जो है इस दो दिन के फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया है।
Next question, who has become the first woman to hold the rank of Subedar in the Indian Army? Question में पूछा गया है कि भारतीय सेना में देखिए सूबेदार का पद पाने वाली पहली महिला कौन बन गई है? सो फर्स्ट वुमेन बनी है प्रीति रजक। तो प्रीति रजक देखिए भारतीय सेना में सूबेदार का पद पाने वाली बनी है फर्स्ट वुमेन। सूबेदार प्रीति रजक, इन्होंने आर्मी ज्वाइन किया था in the corps of military police कब? दिसंबर 2022 में। और इनकी स्पोर्ट्स में देखिए जो उनकी स्पेक्टिकल परफॉर्मेंस रही है उसके बेस पर इनको प्रमोशन मिला है और ये सूबेदार रैंक हासिल करने वाली इंडियन आर्मी में बनी first women. Next question, who has been appointed as a new chairman of the Telecom Regulatory Authority of India? बात यहाँ पे करें ट्राई, ट्राई के जो है अभी नए अध्यक्ष के लिए नियुक्त किया गया है। Answer is Anil Kumar Lahoti. TRAI जो है देखिए इसकी स्थापना हुई थी ट्वेंटी फरवरी 1997 में, हेडक्वार्टर इसका लोकेटेड है न्यू दिल्ली में। Next question, which edition of India Kyrgyzstan joint special force exercise Khanjar has started at the special force training school in Himachal Pradesh Bakloh? तो देखिए खंजर अभ्यास जो है ये हुआ इंडिया और किर्गिस्तान के बीच और इसका कौन सा एडिशन शुरू हुआ? तो इसका इस बार हुआ था इलेवेंथ एडिशन। वेन्यू भी याद रखेंगे कि ये कुछ खंजर अभ्यास कहाँ पे हुआ, तो इसका आयोजन किया गया था फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के बकलो में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Indian stock market has piped Hong Kong to become the dash highest equity market globally. तो भारतीय शेयर बाजार ने हांगकांग को पछाड़ कर वैश्विक स्तर पर कौन सा सर्वोच्च इक्विटी बाजार बन गया, यानी कौन से नंबर पर आ गया है? तो इंडियन स्टॉक मार्केट हांगकांग को पीछे छोड़कर इसमें आ गया है फोर्थ पोजीशन पर। सो बात करें फ्रेंड टॉप थ्री स्टॉक मार्केट्स की, तो नंबर वन का स्टॉक मार्केट यूएस का है, देन सेकंड पे है चाइना और थर्ड पे है जापान। इंडिया आ गया है इसमें अब कौन से रैंक पे? फोर्थ रैंक पे। Next question, in January 2024 which of the following countries has been certified malaria free country by WHO? तो अभी जनवरी 2024 में किस देश को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मलेरिया मुक्त देश प्रमाणित किया गया है? तो कौन सी कंट्री को किया है अभी? काबो वर्डे जो कंट्री है इसे अभी सर्टिफाइड किया गया है malaria free. So Cabo Verde country जो है ये तीसरी कंट्री बनी है अफ्रीकन रीजन की जिसको डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया फ्री सर्टिफाइड किया। इससे पहले देखिए मॉरिशियस को कब डिक्लेयर किया था? 1973 में, और अल्जीरिया को सर्टिफाइड किया था 2019 में। डब्ल्यू एच ओ जिसकी फॉर्मेशन हुई सेवन्थ अप्रैल 1948 को, हेडक्वार्टर लोकेटेड है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल है Tedros Adhanom, deputy director general है इंडियन है सौम्य स्वामीनाथन। मेंबर कंट्रीज हैं इसकी 194।
नेक्स्ट है friend, which foundation will build Masjid Mohammed bin Abdullah mosque in Ayodhya? कौन सी संस्था है जो कि अयोध्या में मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जो है इसका निर्माण करेगी? तो फाउंडेशन का नाम क्या है? इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन। ये बिल्ड करेगी अयोध्या में इस मॉस्क, इस मस्जिद को। और इसके हेड कौन है? तो इंडो इस्लामिक कल्चरल जो फाउंडेशन है देखिए इसके डेवलपमेंट कमेटी के हेड हैं हजी अरफत शेख। इस मॉस्क का जो नाम है वो रखा गया है मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, world tallest statue of doctor Bhimrao Ambedkar was unveiled in which city of Andhra Pradesh by the state government? Bhimrao Ambedkar ji की विश्व के सबसे ऊंची प्रतिमा जो है इसका अनावरण आंध्र प्रदेश के किस शहर में किया गया है? तो आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में जो है स्टैचू को अनवील किया गया है। अंबेडकर जी की जो ये स्टैचू है इसे कहा गया है स्टैचू ऑफ जस्टिस। लगभग इसमें 400 टन ऑफ स्टील का जो है यूज़ किया गया है इस स्टैचू को बिल्ड करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a book titled Conversation with Aurangzeb has been authored by dash. तो बुक का नाम है कन्वर्सेशन विद औरंगजेब और ये बुक लिखी है किसने? तो फ्रेंड्स इसकी ऑथर है Charu Nivedita. Next question, which city will become the new host of the Spanish Grand Prix starting from 2026? कौन सा शहर 2026 से शुरू होने वाले स्पेनिश ग्रैंड प्री जो है इसका नया मेजबान बनेगा? तो इसे होस्ट करेगी कौन सी city? Madrid. Next question, world wetlands day यानी विश्व आर्द्रभूमि दिवस ये किस दिन देखिए सेलिब्रेट किया गया है? तो वर्ल्ड वेटलैंड डे की बात करते हैं फ्रेंड्स, ये सेलिब्रेट किया गया है 2 फरवरी को। 2 फरवरी को इसलिए होता है ये क्योंकि इस दिन देखिए एक कन्वेंशन हुआ था वेटलैंड्स पर और ये कन्वेंशन हुआ था ईरान के रामसर शहर में और कब हुआ था? सेकेंड ऑफ फरवरी 1971 को। इसलिए 2 फरवरी को मनाते हैं हम world wetland day. World wetland day की शुरुआत कब से हुई थी? 1997 से। और इस बार देखिए वर्ल्ड वेटलैंड डे 2024 की थीम याद रखिएगा क्या रही है? Wetlands and human wellbeing. Next question है friends, name the billionaire from the southern state of Johor who has been appointed Malaysia's seventeenth king. दक्षिणी राज्य जोहर के उस अरबपति का नाम बताइए जिसे अभी मलेशिया के सत्रहवें राजा नियुक्त किया गया है। तो अभी मलेशिया के देखिए जो किंग है कौन बने हैं? सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर। तो ये अभी मलेशिया के सेवनटीन्थ किंग जो है इनको अपॉइंट किया गया है।
मलेशिया की बात करें, कैपिटल है यहाँ की कुआलालंपुर, करेंसी है मलेशियन रिंगिट और प्राइम मिनिस्टर है अनवर इब्राहिम। नेक्स्ट है which state government has launched a new initiative called Sadak Suraksha force. तो सड़क सुरक्षा बल नाम का जो इनिशिएटिव है, इस इनिशिएटिव की शुरुआत किसने की? पंजाब गवर्नमेंट ने। इस इनिशिएटिव का देखिए फ्रेंड्स मेन पर्पस क्या है कि जो ट्रैफिक मूवमेंट है उसको इम्प्रूव करना और स्टेट्स में जो रोड एक्सीडेंट्स होते हैं उनको रिड्यूस करना। इसी पर्पस से जो है इस इनिशिएटिव को शुरू किया गया है। पंजाब की फ्रेंड्स कैपिटल चंडीगढ़ है और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं भगवंत मान, गवर्नर है यहाँ पे Banwari Lal Purohit. Next question, who has been elected the new chief minister of Jharkhand? तो झारखंड के जो है नए मुख्यमंत्री किसे चुना गया है? The new chief minister appoint हुए हैं यहाँ पे चाम्पाई सोरेन। झारखंड की फ्रेंड्स बात करें तो इसकी स्थापना हुई फिफ्टींथ ऑफ नवंबर 2000 को। यहाँ देख सकते हैं मैप में लोकेटेड है यहाँ पे झारखंड। कैपिटल है रांची, चीफ मिनिस्टर बन गए हैं चंपई सोरेन, गवर्नर है सीपी राधाकृष्णन। लोकसभा सीट्स हैं 14, राज्यसभा की हैं 6 और असेंबली सीट्स हैं यहाँ पे 81। Next question, Sanjay Vinayak Mudaliar has been appointed as executive director of which bank? तो ये है फ्रेंड्स संजय विनायक मुदलियार, ये भी हाल ही में इन्हें किस बैंक का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? The right answer is Bank of Baroda. Bank of Baroda जो है इसकी स्थापना 20 जुलाई 1908 को हुई। हेडक्वार्टर इसका है वडोदरा गुजरात में। चेयरमैन है इसके हसमुख अधिया, एमडीसीओ का नाम है Devdutt Chand. Next question, who has been appointed as a chairman of the Asian Cricket Council? ACC एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है जय शाह को। एशियन क्रिकेट काउंसिल जो है फ्रेंड्स इसकी फॉर्मेशन हुई 19 सितंबर 1983 को। हेडक्वार्टर इसका कोलंबो श्रीलंका में है। वाइस प्रेसिडेंट हैं पंकज खीमजी और इसके मेंबर्स हैं 27। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the author of the book titled एक समंदर मेरे अंदर? तो बुक का नाम है एक समंदर मेरे अंदर और इस बुक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये बुक लिखी है किसने? संजीव जोशी ने। नेक्स्ट है, what is the mascot of Khelo India winter games 2024? Khelo India winter games का शुभंकर क्या है? शुभंकर का नाम है शीन ए she. Khelo India winter games 2024 का इस बार हुआ था कौन सा? Fourth edition. ये दो ना दो पार्ट में हुए थे। जो इसका पहला पार्ट था ना ये हुआ था लद्दाख में और इसका जो सेकंड पोर्शन हुआ था ये हुआ था गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। तो अगर पूछा जाए कि खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 कहाँ पे आयोजित हुए थे तो याद रखेंगे लद्दाख और जम्मू कश्मीर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, William Lai was elected president of which country? तो विलियम लाई को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया? तो ये अपॉइंट हुए हैं ताइवान देश के अभी प्रेसिडेंट। ताइवान की कैपिटल है ताइपे सिटी, करेंसी है new Taiwan dollar. Next question, legendary classical singer and Padma Vibhushan recipient Prabha Atre passed away recently at the age of 92। She belong to which gharana? देखिए यहाँ पूछा है कि किस घराने से ये संबंधित थी। प्रभा आत्रे, इनका संबंध किससे था? किराना घराना से। अब देखिए यहाँ पे इम्पॉर्टेंट अवार्ड की बात हुई है तो ये अवार्ड उन्हें कौन से ईयर में मिला ये भी पूछ सकती हैं। तो एक तो इन्होंने जीता था पद्मश्री और ये ऑनर उन्हें मिला था 1990 में, 1990 में। सेकंड पद्म भूषण की बात करें तो ये ऑनर इन्हें मिला 2002 में और पद्म विभूषण से इन्हें सम्मानित कब किया गया? 2022 में। सो तीनों जो पद्म अवार्ड्स हैं इन तीनों के ईयर आप लोग ज़रूर याद रखें। Next question, which state government will launch Operation Amrit to control antibiotic abuse? तो किस राज्य सरकार ने एंटीबायोटिक देखिए दुरुपयोग को नियंत्रित करने के लिए शुरू किया ऑपरेशन अमृत? तो फ्रेंड्स ऑपरेशन अमृत को शुरू किया केरल स्टेट गवर्नमेंट ने और इस ऑपरेशन का देखिए पूरा नाम भी याद रखेंगे, anti microbial resilience resistance intervention for total health. तो ये इसका पूरा नाम है। इस इनिशिएटिव के तहत people give information about pharmacies selling antibiotic, कि जो भी देखिए फार्मेसीज ऐसी हैं जो बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के, बिना देखिए डॉक्टर के सलाह के एंटीबायोटिक को बेच रही हैं, तो लोग जो है उसकी इंफॉर्मेशन किसे देंगे? ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट को, ताकि उनके अगेंस्ट में एक्शन लिया जा सके। Next question, Himalayan wolf. Himalayan wolf को आईयूसीएन रेड लिस्ट में जो है कौन सी जगह क्लासीफाई किया गया है? तो जो हिमालयन वॉल्फ है ना, इन्हें रखा गया है वल्नरेबल कैटेगरी में। तो आईयूसीएन रेड लिस्ट की वल्नरेबल कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है हिमालयन वॉल्फ को। तो फ्रेंड्स आज के यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमारे हो गए हैं कंप्लीट। फ्रेंड्स अब बात करते हैं टेस्ट की। तो पहला क्वेश्चन है देखिए टेस्ट का, which country has won the first FIH men's hockey five S world cup 2024? और सेकंड क्वेश्चन है दलजीत सिंह चौधरी, इन्हें अभी हाल ही में किस फोर्स के डायरेक्टर जनरल जो है इनको अपॉइंट किया गया है? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स इसी के साथ आज का हमारा Current Affairs का सेशन, ये जो लास्ट 6 मंथ Current Affairs का सेशन है यहाँ पे कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अगर आप हमारी कोई भी eBOOK को परचेज़ करना चाहती हैं तो आप हमारी वेबसाइट से इन सभी बुक्स को परचेज़ कर सकती हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो इसी के साथ वीडियो को करते हैं and. Thank you so much for watching this video.